हेलो फ्रेंड्स, मनपसंद खाना में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं शकरकंदी भूनने के दो तरीके बताऊंगी आपको। स्वाद ऐसा कि आप बिल्कुल भूल नहीं पाएंगे। एकदम सौंधी सौंधी और मीठी मीठी शकरकंद भूनकर तैयार होंगी। जैसे चूल्हे में गांव में भूनते थे वैसे ही इनका टेस्ट आने वाला है। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज की रेसिपी। यहाँ पर मैंने चार शकरकंद ली है। इसको मैं देसी घी से हल्का सा ग्रीस कर लूँगी। ग्रीस करने से छिलका जो है आसानी से निकल जाता है। सारी शकरकंद को मैं ऐसे ही घी लगाकर ग्रीस कर लूँगी। देखिए फ्रेंड्स, सारी शकरकंद को मैंने घी लगाकर तैयार कर लिया है। अब मैं हाई फ्लेम पर गैस ऑन करूँगी और तवे को गरम कर लूँगी। तवा हमारा गरम हो चुका है। अब हम अपने शकरकंद को तवे पर सेट कर देंगे और गैस का फ्लेम हम इस टाइम पर लो कर देंगे। और हमें ऐसा बर्तन लेना है जिससे हमारे शकरकंद जो है सारे ढक जाए और भाप है अंदर ही बनी रहे, बाहर ना निकले। पाँच मिनट के लिए हम शकरकंद को लो फ्लेम पर पकाएंगे। शकरकंद को चेक कर लेते हैं। देखिए कितनी बढ़िया भाप बन गई है। शकरकंद को हम पलट देते हैं ताकि ये दूसरी तरफ से भी अच्छी तरह से सिक जाएं। दोबारा से हम डोंगे से इसको कवर कर देंगे और पाँच मिनट के लिए फिर पकाएंगे। शकरकंद को चेक कर लेते हैं। देखिए शकरकंद जो है भुनकर अच्छी तरह से तैयार है। आप चाकू से भी चेक कर सकते हैं। देखिए चाकू अच्छी तरह से शकरकंद के अंदर जा रहा है। तो शकरकंद जो है हमारी अच्छी तरह से भुन गई है। डोंगे को ढक देंगे और गैस को बंद कर देंगे और ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। दूसरे तरीके के लिए यहाँ पर मैंने चार शकरकंद लिए हैं। चारों शकरकंद जो है एक ही आकार के लेने हैं, ना कोई मोटा होना चाहिए ना पतला होना चाहिए। अगर मोटा पतला होगा तो शकरकंद आगे पीछे भुनकर तैयार होंगे। इनको भी मैं घी से ग्रीस कर देती हूँ। गैस पर मैंने एक भारी तले की कढ़ाई रखी है, इसमें मैं नमक डाल दूँगी। नमक को चारों ओर फैला देंगे कढ़ाई में। ढक्कन ढककर हम इसे गरम करेंगे। गैस का फ्लेम हम हाई रखेंगे इस समय पर। ये शकरकंद तवे वाली जो है हमारी ठंडी हो गई है। देखिए इसे मैं एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। इतनी ठंडी है कि मैं इसे हाथ से छू सकती हूँ।
देखिए कितनी बढ़िया शकरकंद अंदर तक भूनकर तैयार हुई है। इसे मैं आपको छील कर दिखाती हूँ। देखिए कितने आराम से छिलका जो है उतर जाता है। खाने में फ्रेंड्स ये बहुत ही टेस्टी लगती है। जैसे चूल्हे पर गांव में भूनते थे वैसे ही शकरकंद का बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। सारी शकरकंद को छीलकर मैंने तैयार कर लिया है। आप इसे नमक के साथ या दूध में भी डालकर कई लोग खाते हैं, तब भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। ये मैंने फॉल पेपर लिया, ये वही फॉल पेपर है जिससे हम खाना पैक करते हैं। इससे मैंने सारे शकरकंद को अच्छी तरह से पैक कर दिया है। इधर हमारा नमक भी तैयार हो गया है। सारे शकरकंद को हम कढ़ाई में अच्छी तरह से सेट कर देंगे और ढक्कन लगाकर सात मिनट के लिए हम इसे भून लेंगे। फ्रेंड्स, इस प्रोसेस में थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगता है, लेकिन टेस्ट में कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है। बहुत ही अच्छी शकरकंद बुनकर तैयार होती हैं। देखिए सात मिनट हो गए हैं, शकरकंदी को हम पलट देते हैं। तवे पर शकरकंद भूनने में मुझे पंद्रह मिनट लगे थे। अब कढ़ाई में देखते हैं कितना टाइम लगता है। ढक्कन ढक देते हैं और फिर से हम पकाएंगे इसे। चेक कर लेते हैं शकरकंद को। इसे भी हम चाकू से चेक कर लेंगे। देखिए चाकू आसानी से अंदर जा रहा है तो शकरकंद जो हमारे भुनकर तैयार है। हल्का सा हम इसे झाड़ झाड़ कर, ताकि एक्स्ट्रा नमक जो है वो कढ़ाई में ही रह जाए, और ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। देखिए ठंडी हो गई है, कितनी बढ़िया अच्छी शकरकंद भुनकर तैयार है। सारी शकरकंद के ऊपर से हम फॉल पेपर को हटा लेंगे। एक साइज़ की शकरकंद लेने से हमारी शकरकंद जो है एक जैसी भुनकर तैयार होती हैं। देखिए कितनी बढ़िया शकरकंद भुनकर तैयार है। अब हम इसे छील लेंगे। कढ़ाई में शकरकंद भूनने में मुझे बीस मिनट लगे हैं। आपको इनमें से दोनों में से कौन सी ट्रिक पसंद आई है कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए फ्रेंड्स। इस शकरकंद को मैं चाट बनाऊंगी। शकरकंद के मोटे-मोटे टुकड़े काट लेंगे। देखिए अंदर तक शकरकंद पककर तैयार है। इसके ऊपर मैं काला नमक, जीरा पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, अपनी पसंद के जितने भी मसाले आपको पसंद है आप डाल सकते हैं। थोड़ा सा मैं इसमें नींबू निचोड़ दूंगी। देखिए फ्रेंड्स, चाट बनकर तैयार है। फ्रेंड्स, अगर आपको आज की मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और साथ में जो घंटी आती है उसे भी दबा दीजिए ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।